कि लोगो दिखना चाहिए, क्योंकि जिन लोगों की वजह से, जिन लोगों की वजह से हम आप लोगों के बीच में हैं, जिन लोगों की वजह से हम आप लोगों के बीच में खड़े हैं, उनका लोगो दिखना चाहिए। लोग दिखे या ना दिखे, मगर कुछ खास का लोगो दिखना चाहिए। कि भले ही तुम में लाख बुराइयां हों, भले ही तुम में लाख बुराइयां हों, मैं बस तुम्हारी अच्छाइयाँ देखूंगा। भले ही तुम में लाख बुराइयां हों, मैं बस तुम्हारी अच्छाइयाँ देखूंगा। माना था, माना सूरतें और भी हसीन है, माना सूरतें और भी हसीन है, मैं तुम्हारी सीरत से मोहब्बत करूंगा। तुम में चाहे कितना भी ठहराव हो, तुम में चाहे कितना भी ठहराव हो, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूंगा। कि सात जन्मों का वादा तो नहीं कर पाऊंगा, सात जन्मों का वादा तो नहीं कर पाऊंगा, मगर अंतिम श्वास तक तुम्हारा साथ निभाऊंगा। एक बात पूछनी है मुझे, तुम बता पाओगी क्या? राधा की चाहत नहीं मुझे, मेरी रुक्मणी बन पाओगी क्या? कि हम कवि हैं और हम कभी-कभी किसी का नाम भी लेते हैं कविताओं में। तो मैं कवि हूँ, मैं कवि हूँ, अपनी गज़लों में लिख जाऊँगा। मैं कवि हूँ, अपनी गज़लों में लिख जाऊँगा। पाओगी वाहवाही हर महफिल से, पाओगी वाहवाही हर महफिल से, मैं तुमको अमर कर जाऊँगा। मैंने अपनी हर एक कविता में बस जिक्र तुम्हारा लिखा है। मैंने अपनी कविताओं का एक एक शब्द तुम्हारे ही नाम लिखा है। मैंने अपनी कविताओं का एक एक शब्द तुम्हारे ही नाम लिखा है। मैं अपनी एक और कविता का नाम रोशनी रखना चाहता हूँ। मैं अपनी एक और कविता का नाम रोशनी रखना चाहता हूँ। रखने दोगी क्या? सुनो, ये कृष्णा तुम्हें अपनी रुक्मणी बनाना चाहता है, तुम बनोगी क्या? जब भी तुम नाराज़ होगी, तुम्हें मनाने के लिए एक नई कविता लिखूंगा। मैं लिखूंगा तुम्हारे झुमके पायल कंगन के बारे में। मैं लिखूंगा तुम्हारे झुमके पायल कंगन के बारे में। मैं तुम्हारे नेल पेंट की तारीफ़ और ब्रेसलेट की बड़ाई करूंगा। मैं तुम्हारे नेल पेंट की तारीफ़ और ब्रेसलेट की बड़ाई करूंगा। तुम मेरे लिए एक नज़्म सी हो, तुम मेरे लिए एक नज़्म सी हो। मैं दिनकर और गुलजार छोड़कर तुमको पढ़ूंगा। Mai Tumhari Maang Mai Sindoor Bharna Chahta Hun, मैं तुम्हारी मांग में सिंदूर भरना चाहता हूँ, भरने दोगी क्या? सुनो, ये कृष्णा तुम्हें अपनी रुक्मणी बनाना चाहता है, तुम बनोगी क्या?
अपनी कविताओं में मैंने तुम्हें प्रेम का एहसास लिखा है, हर पल तुमको अपने पास लिखा है, हर पल तुमको अपने पास लिखा है। मेरी एक कविता का नाम रोशनी है, मैंने उसमें तुमको ख़ास लिखा है। मैंने अपना एक मकान लिखा है, मैंने अपना एक मकान लिखा है जिसके बाहर हम दोनों का नाम लिखा है। मैंने भरा है एक बच्चे का स्कूल एडमिशन फॉर्म, मैंने भरा है एक बच्चे का स्कूल एडमिशन फॉर्म और माता पिता की जगह मैंने हम दोनों का नाम लिखा है। तुम रोशनी हो, तुम रोशनी हो कहीं अंधेरों में खोई हो, तुम रोशनी हो कहीं अंधेरों में खोई हो, मैं तुम्हें अंधेरों से छुड़ाकर फिर उजालों में लाऊंगा। सुनो रोशनी, मैं तुम्हारा सूरज बनना चाहता हूँ, तुम मुझे एक और मौका दोगी क्या? ये कृष्णा तुम्हें अपनी रुक्मणी बनाना चाहता है, तुम बनोगी क्या?